इसे आप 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 सबका वेलिटम करते हूं नीदी कीचन लाइश्टाइल चानल पर दोस्तों मीद करती हूं आप आपके परिवार वाले सारे सुरेक्षित होंगे आज इस वीडियो में आपके साथ रेमेडी शेयर करी हूण यह आपके बालों को लंबा बनाएगा ध्रीना बनाएगा तो अगर बहुत जादा सफेद बाल है तो इस ऊपको एक बात और बता देती हूँ कि इसे कोई भी नुकसा नहीं पहुंचने वाला ह आपके बालों पे सिल्की शानी नेस आएगा साथ ही साथ आपके बालों में बहुत अच्छा सा वॉल्म भी आने वाला है तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेमेडी उससे पहली छोटी से रिक्विस्ट अगर चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज चाहिए को कर दीजेगा पास ही दिखेगा चोटा सा बल बटन उससे दबाना न भुलिएगा ताकि आने वाले वीडियो उसकी रिटिफिकेशन आप तक आते रहेगी वीडियो पसंद आती है तो लाइक किजिएगा जादा जादा शेयर किजिएगा तो बहुत कम इंगर्डियन के साथ आज की रेमेडी बनाके हम रेडी करने वाले हैं तो सबसे पहले आपको लेना है इंडियन बूस्बेरी पाउडर यानि की ड्राई आमला पाउडर दोस्तों यह इसली आपको मिल जाएगा मार्केट में आप चाहें तो आप घर पे भी साबुत आमला से आप ड्राइन करके बना सकते हैं बहुत अच्छा काम करता है हमारे सफेद हुए बालों पे इंफैक्ट अगर डेली डायेट में आप आमला अगर शामील करते हैं तो आपकी हिल्थ पे भी यह बहुत अच्छा पाउडर और आपके बालों पे भी बहुत अच्छा काम करने वाना है बालों को ले लूँगी आवला पाउडर और नेक्स्ट में यहां पे एक चमच इतना डालने वाली हो नीर पती पाउडर यानि की इंडिगो पाउडर दोस्तों यह जो रेमेडी है ना इससे आप आधे गंटे में अपने सफेद हुए बालों को काला बना सकते हैं तो यहां पे जो थर् आधा चमच इतना काला कत्था पाउडर काला कत्था है ना नैचरल ही आपके बालों को काला बनाएगा तो इसे जरूर इस्तमाल कीजिएगा और यह इसली मिल जाता है मार्केट में तो इन सब को अच्छी तरह से मिक्स कर देना है अब यहां पे आप चाहें तो आप पेस्ट बना के रेड़ी करना है दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस पेस्ट को आपको फाइव मिनट के लिए यूगी चोर देना 5 minutes के बाद अपने बालों पर अच्छी तरह से अप्लाई करना है लेकिन बालों पर पहले से कोई भी तेल नहीं होना चाहिए जिया दोस्तों मैं आपको बता दो पहले से तेल नहीं होना चाहिए नहीं तो यह अच्छी तरह से आपके बालों पर खलर नहीं लेकर आएगा बस स्मूध सा पेस्ट रेडी हो जाएगा तो बिल्कुल इस तरह से मिक्स करते रहना है दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यह जो रेमेडी है यह मैं खुद अपलाई की हूँ और मुझे बहुत अच्छा रिजर्ट आया है आप लोग बोलते हैं मेरे सफेद बाल नहीं है नहीं आपको अपलाई करना है अपने बालों पर आधे विंटे रहने दिना है फिर नौर्मल पानी से वाश कर लेना है दोस्तों उस दिल श्रैंपू मत कीजिएगा नेक्स से आप श्रैंपू कीजिएगा होग आपको वीडियो पसंद आई होगी थैंक